Hello everyone, welcome to Vidya Trans. दोस्तों, programming counter का मैं आपको एक पहला प्रोजेक्ट दे रहा हूँ। इसमें आपको क्या करना है, आपके पास एक बॉटल है और एक आपके पास सेंसर लगा हुआ है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जब इस सेंसर के सामने से ये पांच बोतल निकल जाएं तो आपका एक आउटपुट ऑन हो जाए। यहाँ पे पास आपके पास अगर रियल पीएलसी नहीं है तो आप क्या करोगे, आप अपने सॉफ्टवेयर पे ही ये प्रोग्राम बनाओगे कि पांच बॉटल जब मेरी इस सेंसर के सामने निकल जाए, मतलब पांच काउंटिंग पूरी हो जाए, तो एक आउटपुट कोई सा भी आपका ऑन कराना है आपको, ठीक है। फिर उसके बाद एक बटन दबाऊं तो मेरा counter रीसेट हो जाए। तो ये फर्स्ट प्रोग्राम मैं आपको दे रहा हूँ, आप अपने आप ट्राई कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मैंने इसका सॉल्यूशन आपको दे दिया है, लेकिन पहले ट्राई कीजिए कि आप खुद से इसे कर पाएँ। Thank you very much. Hello everyone, welcome to Vidya Trans. दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक नए टॉपिक के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको एक प्रॉब्लम दूंगा और उसका सॉल्यूशन जो आज हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं उससे हमें निकलेगा। तो सबसे पहले फाइल में गए, न्यू में सिलेक्ट किया और यहाँ पे माइक्रोलॉजिक्स 1100 सीरीज़ बी को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, अभी मैं आपको सॉफ्टवेयर ही सॉफ्टवेयर पे बता रहा हूँ और इसी प्रोग्राम को फिर मैं आपको लोड करके दिखाऊंगा हार्डवेयर पे। तो आपने देखा मैंने यहाँ पर इम्यूलेटर सिलेक्ट कर रखा है ड्राइवर के तौर पर, इसको मैंने ओके कर दिया, ठीक है। तो प्रॉब्लम सुन लीजिए, प्रॉब्लम हमारी क्या है, हम एक बॉटल काउंटिंग प्रोग्राम बनाना चाहते हैं, ठीक है। बॉटल काउंटिंग आपकी मेटल बॉटल है और हम उनको काउंट करना चाहते हैं, और मैं चाहता हूं कि जब मेरी पांच बॉटल सेंसर के सामने से निकल जाएं तो मेरा एक आउटपुट ऑन हो जाए, रेड लाइट मेरी ऑन हो जाए। तो इसके लिए सिंपली आपको जब आपको काउंट करना है तो पीएलसी में एक इंस्ट्रक्शन होता है जिसका नाम होता है counter, तो आप counter का यूज़ कर सकते हैं। दूसरी चीज़ आप देखिए, आपको बॉटल काउंट करनी है तो कैसे काउंट करनी है, zero to one, one to two, two to three, three to four, four to five, मतलब आपको अप काउंटिंग करनी है। तो इस कंडीशन में आप क्या करोगे, ये जो इंस्ट्रक्शन की लिस्ट है यहाँ से आप टाइमर स्लैश counter पे क्लिक करें, आपका हो सकता है इस तरह से हो, फिर आप टाइमर स्लैश counter पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे सी टी यू करके counter अप, इसको आपने सेलेक्ट कर लिया। और इसको सेलेक्ट करने से पहले आप यूज़र में जाइए और आप एक रंग ले लीजिए। अब यहाँ पे आप टाइमर स्लैश counter में जाइए और आपने सी टी यू सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। यहाँ पर आपने counter सिलेक्ट कर लिया और ये बेसिकली आपका काउंट करने में इस्तेमाल किया जाएगा। इसको आप एक इनपुट दे दीजिए, इनपुट आपने दिया, यूज़र में जाके एक नॉर्मली ओपन बटन लगा दिया और इसको आपने एड्रेस दे दिया। तो बेसिकली आप क्या चाहते हो कि मेरी सेंसर लेक लगा हुआ है मेरे पास, प्रॉक्सिमिटी सेंसर, और उसके सामने से जब बोतल निकले तो यहाँ पर counter पे एक वैल्यू बढ़ जाए। तो बेसिकली आपका सेंसर जो होगा वो ज़ीरो टू वन जाएगा, ऑफ से ऑन होगा और उस केस में आपके counter की एक वैल्यू बढ़ जाएगी।
ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग इसे सेंसर का एड्रेस दे देते हैं। मेरे पास जो हार्डवेयर में सेंसर लगा हुआ है वो आई कोलन ज़ीरो स्लैश नाइन पे लगा हुआ है। ठीक है, मैं अभी सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर में ही बता रहा हूँ, फिर यही प्रोग्राम मैं अपने पीएलसी पे भी लोड करके आपको एक बार दिखा दूंगा। counter का मैंने एड्रेस दे दिया यहाँ पर सी फाइव कोलन ज़ीरो। ठीक है, क्योंकि मैंने जो प्रोग्राम हमें बनाना है वो ये बनाना है कि पांच बोतल मुझे काउंट करनी है और पांच बोतल जब मेरी काउंट हो जाए उसके बाद एक रेड लाइट यहाँ पर ऑन हो जाए। ठीक है, यहाँ पे मैंने एक और बटन लगा दिया। अब इस बटन का क्या यूज़ है, जैसा कि आपने टाइमर में पढ़ा था कि जब एक्युमुलेटेड वैल्यू प्रीसेट वैल्यू के बराबर हो जाती है तो टाइमर की डन बिट ऑन हो जाती है। यहाँ पर पाँच जब काउंटिंग पूरी हो जाएगी तब मुझको आउटपुट चाहिए, तो इस counter की भी एक डन बिट होती है जो कि तब ऑन हो जाती है जब एक्युमुलेटेड वैल्यू बराबर पहुंचती है प्रीसेट वैल्यू के। तो इसकी भी डन बिट होती है। तो आप इससे एक आउटपुट ले सकते हो कि जब आपकी प्रीसेट वैल्यू, जब आपकी एक्युमुलेटेड वैल्यू डन पहुंच गई प्रीसेट वैल्यू के बराबर, तो आप यहाँ पे आउटपुट को ऑन करा सकते हो। आउटपुट है आपका O colon zero slash two. ठीक है, आपने इसको वेरीफाई कर लिया और वेरीफाई करने के बाद आपने देखा verify as completed, no error found, कोई एरर इसमें आपकी फाइंड आउट नहीं हुई है। अब आप इसके इनपुट पे गौर एक बार कीजिएगा, मैंने वेरीफाई कर दिया है। अब मैं फाइल में जाऊंगा और सेव एज करूंगा। सेव एज करूंगा तो मैं देखूंगा यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे मैं इस प्रोग्राम को सेव करता हूँ और इसका नाम मैंने रखा है counter, अप counter. ठीक है, अप counter मैं इसका नाम रख देता हूँ और इसको मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ। ठीक है, सेव करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर इमुलेट पे जाके इसको सिलेक्ट करना है। तो आप यहाँ पे जाइए और इस फोल्डर से जाके आप पीएलसी प्रोग्राम में जाके अप counter को सिलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, ओपन कर लिया मैंने और यहाँ पे स्टेशन दे दिया मैंने वन, इसको ओके करके मैंने रन करा दिया। अब यहाँ पर गौर से देखिएगा, ठीक है, मैं कम्युनिकेशन में जाऊंगा और सिस्टम कम्युनिकेशन में जाने के बाद मैं माइक्रोलॉजिक्स 1100 को सिलेक्ट करके इसको डाउनलोड कर दूंगा। ठीक है, यस किया मैंने और मैं ऑनलाइन चला गया। ऑनलाइन जाने के बाद आप यहाँ से इसको क्या करा सकते हो, रन करा सकते हो। रन हो गया मेरा। अब आप देखिएगा, जैसे ही मैं इसको ऑन करूँगा एक counter की एक यहाँ पे काउंटिंग बढ़ जाएगी। अब एक बार अगर आप इस चीज़ को ध्यान से देखें तो आप देख पाएंगे कि जैसे ही बॉटल मेरी उस सेंसर के सामने आ रही है वो ऑफ से ऑन जा रहा है। इसको मैं थोड़ा आपको एक बार लिख के दिखा देता हूँ। तो अगर देखें हम यहाँ पे गौर से एक बार बोर्ड पे इसको देख लेते हैं, तो कंट्रोल ए करके मैं इसको हटा देता हूँ। तो देखिए जैसे ही मेरा जैसे मान लीजिए ये सेंसर लगा हुआ है और इस सेंसर के सामने मेरी ये बॉटल आ गई, ठीक है, ये बॉटल आ गई। अब जैसे ही क्या हुआ, इस सेंसर के सामने बॉटल आई, ये सेंसर क्या हुआ, ऑफ से ऑन गया, ये ऑफ से ऑन गया इस तरह से, ठीक है। और जब तक ये बोतल सामने आ रही इसके, तब तक ये क्या रहा, ऑन रहा, ऑन स्टेज में रहा। और जैसे ही ये बॉटल इसके सामने से चली जाएगी, ये ऑफ हो जाएगा फिर से, ठीक है। तो वैसे भी आप समझ पा रहे होगे ये जो टाइम होगा ये कम होगा, क्योंकि बॉटल बहुत ज़्यादा आराम से तो निकलेगी नहीं इसके सामने से, ठीक है। तो ये टाइम जो होगा वो कम होगा। तो बेसिकली जो अप counter है वो यहीं इसी पोजीशन पे, जब आपका सेंसर ऑफ से ऑन होता है यहाँ पर ही आपके एक काउंट कर लेता है। तो यहाँ पर ये एक्युमुलेटेड वैल्यू जो होती है आपकी जीरो से वन बढ़ जाएगी, ठीक है। फिर आपकी एक्युमुलेटेड वैल्यू वन ही रहेगी जब तक ये ऑन है, ठीक है। और ये ऑफ हो गया तब भी बन रहेगी। फिर उसके बाद ऑफ होने के बाद जब ये दोबारा ऑन होगा सेंसर, तब आपकी एक्युमुलेटेड वैल्यू फिर से एक बढ़ेगी, ठीक है। तो आप इस चीज़ को समझ लीजिएगा। अब आप देखिए यहाँ पर इसको हम गौर से एक बार और देखते हैं। तो यहाँ पर आपकी जब ऑन हुआ जीरो टू वन गया, एक्युमुलेटेड वैल्यू एक बार बढ़ गई, फिर उसको आपने ऑफ किया, फिर से आप अगर ऑन करेंगे, देखिए टॉगल कर दूंगा, फिर से एक्युमुलेटेड वैल्यू बढ़ जाएगी और आपने ऑफ कर दिया इसको, ठीक है। और इस तरह से आपकी ये बढ़ती रहेगी। जैसे ही आपकी इसमें एक्युमुलेटेड वैल्यू प्रीसेट वैल्यू के बराबर आ जाएगी, अब देखिएगा आप, अब देखिएगा जैसे ही एक्युमुलेटेड वैल्यू प्रीसेट वैल्यू के बराबर आ जाएगी, आपकी counter की डन बिट जो है वो ऑन हो गई और उसके साथ वाला आउटपुट ऑन हो गया। तो यहाँ पर आप ये चीज़ भी बना सकते हो कि जैसे ही आपके counter में क्या हुआ, counter में अप counter की बात कर रहे हैं हम लोग, अप counter में जैसे ही आपकी एक्युमुलेटेड वैल्यू बराबर हुई तो आपकी तो आपकी counter की जो डन बिट है वो क्या हो गई, ऑन हो गई, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ और याद रखिएगा, एक्युमुलेटेड वैल्यू अब अगर बड़ी भी हो जाएगी प्रीसेट वैल्यू से, तो भी आपकी डन बिट ऑन रहेगी। तो याद रखिएगा एक्युमुलेटेड वैल्यू जैसे ही बराबर हुई प्रीसेट वैल्यू के वैसे ही डन बिट ऑन हो गई। फिर अगर एक्युमुलेटेड वैल्यू प्रीसेट वैल्यू से ज़्यादा भी बढ़ गई तो भी आपकी डन बिट ऑन रहेगी। ठीक है, ये पॉइंट को नोट कर लीजिएगा। जबकि टाइमर के केस में आपको याद होगा एक्युमुलेटेड वैल्यू प्रीसेट वैल्यू से कभी ज़्यादा जाती नहीं है, तो इसको आप स्टार बना लीजिएगा। ठीक है, दिस इज इम्पोर्टेंट. ओके, चलिए अब देखिए फोर्स टॉगल किया, अब आपने और आगे बढ़ा दिया, फिर भी आपकी जो डन बिट है वो ऑन है। ठीक है, तो एक्युमुलेटेड वैल्यू इसमें आपकी प्रीसेट वैल्यू से ज़्यादा जा सकती है। अब बात आती है कि भाई इस पे किसी चीज़ का कोई फ़र्क तो पड़ नहीं रहा, ऐसा तो नहीं कि इसको रीसेट किया जा सके। ठीक है, क्योंकि सप्लाई में काट रहा हूँ फिर भी ये रीसेट कहाँ हो रहा है, जबकि टी ऑन टाइमर की तो इनपुट जैसे ही बंद करो रीसेट हो जाता था, एक्युमुलेटेड वैल्यू ज़ीरो पे आ जाती थी। यहाँ पर क्या हो, ऐसा नहीं हो पा रहा है। ठीक है, तो इसके लिए क्या होता है, इसमें अलग से आपको रीसेट लगाना पड़ता है, इस counter को अलग से रीसेट करना पड़ता है। तो उसको कैसे करेंगे, इसको पहले ऑफलाइन ले जाइए, तो गो ऑफलाइन, और इसमें मैं एक और ब्लॉग ऐड कर देता हूँ। ठीक है, इसमें मैंने एक और ब्लॉग ऐड किया और यहाँ पर एक रीसेट बिट और लगेगी, तो आप एक अलग से बटन लगा सकते हो, या आगे चल के हम लोग कंपेयर इंस्ट्रक्शन देखेंगे तब कुछ और नई चीज़ों को भी एक्सप्लोर करेंगे। तो एक बटन अभी मैं फ़िलहाल के लिए लगा देता हूँ और इससे आप उस counter को रीसेट कर सकते हो। रीसेट का बटन आपको जो मिलेगा वो मिलेगा टाइमर एंड counter में, ये देखिए ये रीसेट का बटन है। तो इसमें अलग से आपको रीसेट का बटन लगाना पड़ता है और इससे आप किस counter को रीसेट करना चाहते हो उस counter का एड्रेस दे दोगे आप। सी फाइव कोलन ज़ीरो को मैं रीसेट करना चाहता हूँ। ठीक है, अब इसको वेरीफाई करो और वेरीफाई करने के बाद हम लोग इसको रीसेट करवा सकते हैं। तो आप गए फिर से इसको फाइल को सेव करने के बाद आप फिर से कम्युनिकेशन में गए, सिस्टम कम्युनिकेशन में, एंड यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर दीजिए। ठीक है, ये आपके यहीं से आप ऑनलाइन चले जाएंगे और फिर यहाँ से आप इसको रन करा लीजिए। ठीक है, अब देखिए आप इसको फिर से टॉगल कीजिए, ये डन बिट आपकी ऑन है, कोई दिक्कत नहीं है। डन बिट आपकी हमेशा ऑन रहेगी जब तक एक्युमुलेटेड वैल्यू आपकी प्रीसेट वैल्यू के या तो बराबर है या उससे बड़ी है। लेकिन पहली बार एक्युमुलेटेड, पहली बार डन बिट तभी ऑन होती है फर्स्ट टाइम जब एक्युमुलेटेड वैल्यू प्रीसेट के बराबर आ जाती है। उसके बाद तो वो आपकी बढ़ती आगे रहे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसको।
ठीक है। अब देखिए इसको अगर रीसेट करना है, मुझे एक्युमुलेटेड वैल्यू को फिर से जीरो पे लेके आना है, तो मैं इस स्विच को बस एक बार ऑन करूंगा, ठीक है। ये आपका देखिए ये रीसेट हो गया। तो इस तरह से आप लोग रीसेट कर सकते हो। तो आपका टास्क ये था कि जब मेरे सेंसर के सामने से पांच बार बॉटल निकल जाए तो पांचवी बार पे मेरा ये जो आउटपुट है ये ऑन हो जाए, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पर एक चीज़ दिख रही होगी कि पांचवी बोतल के बाद जब दूसरी बोतल भी आ रही है, छठवीं, सातवीं, आठवीं, तो आपका रेड लाइट ऑन है। तो सिंपल आपका जो प्रोग्राम था वो तो आपने बना लिया कि पाँच जब हमारी बॉटल आ जाए, जब मेरी बॉटल की काउंटिंग पाँच हो जाए तो एक रेड लाइट जल जाए। सिंपल ये प्रोग्राम आपने बना लिया। अब आप चाहते हैं ये ऑटोमेटिक रीसेट भी हो जाए, तो अभी आगे चल के हम लोग कंपेयर इंस्ट्रक्शंस पढ़ेंगे, तब हम इसको ऑटोमेटिक रीसेट भी कर सकते हैं कि मेरी पांच काउंटिंग पूरी हो जाए और अपने आप ये counter फिर से रीसेट हो जाए, ठीक है। ऐसा कुछ कर सकते हो, जो भी आपका मर्जी है इसमें कर सकते हो, लेकिन सिंपली हमने ये प्रोग्राम इसको रन करा दिया। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसको पीएलसी पे लोड करके एक बार आपको दिखा दूंगा। Thank you very much.
दोस्तों आज हमने एक बॉटल काउंटिंग का प्रोग्राम जो है वो पीएलसी पे लोड किया हुआ है। प्रोग्राम ये है कि जब मेरे सेंसर के सामने से, ये आप देख पा रहे होंगे प्रॉक्सिमिटी सेंसर है, और जब इस सेंसर के सामने से पांच बॉटल गुजर जाएंगी तो मेरा एक आउटपुट ऑन हो जाएगा। तो आउटपुट पे मैंने यहाँ पर एक रेड लाइट दे रखी है कि पांच बोतल जब निकल जाएं तो मेरा रेड आउटपुट ऑन हो जाए। प्रोग्राम मैंने इस पर लोड कर दिया है। अब आप देखिएगा मैं एक एक करके बॉटल निकाल रहा हूँ, वन टू थ्री फोर और फाइव। आप देख पा रहे होंगे ये रेड लाइट ऑन हो गई, ठीक है। Thank you very much. इस तरह से रील बन गई है तीस सेकंड की।